हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम इस वीडियो में जो बात करेंगे, जिस विषय पर बात करेंगे, उस विषय का नाम है मंथली लव राशिफल। जी हाँ, मासिक लव राशिफल, और ये जून 2023 का है। प्रिय साथियों, आप हमारे इस कार्यक्रम को, जिसका नाम मंथली लव राशिफल है, बहुत पसंद कर रहे हैं। हमें ये बताते हुए दिल से बहुत प्रसन्नता महसूस हो रही है और हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद अदा करते हैं। हमारी तरफ से आप सभी दर्शकगणों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे इस कार्यक्रम को इतना पसंद कर रहे हैं। तो आज हम जो बात करेंगे, इसी मंथली लव राशिफल को लेकर के बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारा आपसे एक अनुरोध है, और वो ये है कि हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आता है मेरे प्रिय साथियों, तो आप अपने इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और ये भी अनुरोध है हमारा आपसे कि देखिए, आप हमारे वीडियो देखते तो हैं, पर अभी भी 80% जो हमारे व्यूअर्स हैं उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक। तो अगर आपको हमारा एफर्ट पसंद आता है, अच्छा लगता है, तो प्लीज़ ये सब्सक्राइब वाला जो बटन है इसको ज़रूर पुश करें, इसको दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके लिए तो ये फ्री है, लेकिन इससे हमारी काफ़ी मदद होती है। तो बात हो रही थी प्रिय साथियों कि मंथली लव राशिफल को लेके। जी हाँ, ये मंथली लव राशिफल जून 2023 का पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। और दूसरी बात ये भी है कि आज जो हम इस कार्यक्रम के दौरान आपसे चर्चा करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ जो आप मकर लगन राशि के जातक हैं, यानी कि जो कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बेस्ड पर्सन्स हैं, उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि जून 2023 में आप मकर लगन राशि के जातकों की लव लाइफ कैसी रहने वाली है या किस दिशा में जाएगी या फिर किस प्रकार के आपको रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। और ये तो आप सभी जानते हैं और हम हमेशा इस बात को कहते आ रहे हैं और कहेंगे, क्योंकि यही सच्चाई है कि जो भी ट्रांजिट में ग्रहों की स्थिति होगी जून 2023 में, उसी आधार पर आपको अच्छे या बुरे परिणामों की प्राप्ति होने वाली है। तो आइए उनकी संभावनाओं के विषय में बात करते हैं कि किन-किन प्रकार के रिजल्ट्स या किस-किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना आपको अधिक रहेगी। अलग-अलग आपको, जैसे कि आप जानते भी हैं कि हम जब भी लव राशिफल की बात होती है, चाहे वो मंथली लव राशिफल हो या एनुअल लव राशिफल हो, तो हम मुख्य तौर पे 5 पॉइंट्स पर डिस्कशन करते हैं। और ये 5 पॉइंट्स ऐसे पॉइंट्स हैं कि इसमें सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं।
जिसमें कि सबसे पहला पॉइंट तो हम पकड़ते हैं कि जो अभी तक सिंगल है, किसी कारण से आपका कोई मित्र नहीं बन पाया है या आप नहीं बना पाए हैं या बचा बताने बनाने में आपकी रुचि नहीं थी, तो क्या अब june 2023 जो ग्रहों की स्थिति रहने वाली है वो आपको सपोर्ट करेगी इस दिशा में, और कितना करेगी या कितना नहीं करेगी, इसके विषय में बात करेंगे। पॉइंट नंबर टू लेंगे कि अगर आपके पहले से ही कहीं अफेयर चल रहा है या रिलेशनशिप में है आप, तो उसकी स्थिति कैसी रहेगी, कैसे हालात रहेंगे june 2023 में, कितना आप उसको एंजॉय करेंगे अपनी उन संबंधों को, कितना प्रोग्रेस होगी आपके इन संबंधों में, और कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि ठीक इसके विपरीत परिस्थितियां पैदा हो जाएं, तो इसके विषय में भी बात करेंगे। पॉइंट नंबर थ्री रहेगा कि आप मकर लगन राशि के जो जातक हैं, अगर आप मैरिड हैं, चाहे आप महिला हैं या पुरुष हैं, तो आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, किस दिशा में जाएगी। और नंबर फोर पॉइंट रहेगा कि आप मैरिड भी हैं लेकिन कहीं आपका ऑलरेडी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी है, तो आप यही पूछना चाहेंगे कि june 2023 बताएं कैसा रहने वाला है उनको लेकर के। और अगर पहले से नहीं है आपका, तो क्या june 2023 में इस बात की संभावना है कि आपका कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हो और उसको आप एंजॉय करें। तो देखिए, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे और अंत में चर्चा करेंगे पॉइंट नंबर फाइव पर कि मान लीजिए आपकी बहुत अच्छी रिलेशनशिप थी लेकिन अब फिलहाल आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में पहुंच चुके हैं, किसी भी कारणवश आपका सेपरेशन हो गया, आप अलग हो गए या जो भी हुई हुआ, तो क्या दोबारा से आपके वही संबंध कायम हो पाएंगे, बन पाएंगे पहले जैसे, या ऐसा तो नहीं है कि आप इंटरेस्टेड ना हो कि मुझे नहीं रखना, आप संबंध कंटिन्यू नहीं करना, ऐसा भी होता है। और ऐसा भी होता है कि आप बहुत से जातक ये भी चाहते हैं कि भाई जैसा था फिर वैसा ही हो, किसी वजह से कोई गलत फहमी हुई या जो भी कारण बना, चलिए किसी तरह से अलग हो गए, लेकिन अब हम चाहते हैं कि दोबारा से एक साथ इकट्ठे हों और हमारे दोबारा संबंध बने। तो वो उन चीज़ों को लेकर के क्या रिजल्ट्स मिलेंगे या क्या स्थिति रहेगी उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले आप मकर लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं, आपको बताना चाहते हैं बहुत अच्छी मैसेज यानी कि संकेत, इंडिकेशन ग्रहों की ओर से आपको लेकर के, और वो ये है साथियों, क्योंकि आपके पंचम भाव में सूर्य बुध का बुध आदित्य राजयोग का निर्माण हो रहा है। इसके कारण आपकी जो बुद्धि है, आपकी जो सोच है, वो बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रहेगी। जी हाँ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिल्कुल। और कुछ छोटी मोटी चीज़ों के विषय में आप नहीं सोचेंगे, कोई बड़ी चीज़ों के विषय में करने की सोचेंगे, और कुछ बड़ी चीज़ों के साथ साथ आपका जो माइंड है वो बहुत शार्प रहेगा और हर चीज़ की बहुत डिटेल में जाएंगे, और जो भी निर्णय आप लेंगे वो बहुत सोच समझ करके ही लेंगे, और बिना सोचे समझे, बिना एनालाइज किए हुए चीज़ों को आप किसी कंक्लूजन पर आसानी से नहीं जाने वाले।
और अगर आप ये चाहते हैं कि आपके मित्र के साथ या जिसको मित्र आपने बनाया है, जिसको मानते हैं या जिसको पसंद करते हैं या जिसको आपने पसंद किया है, क्या उसकी तरफ से भी आपको कुछ इसी प्रकार के, जैसा कि आप उसको लेकर के सोच रखते हैं, तो आपको भी ऐसे ही कुछ मिलेगा क्या उधर से? वो रेसिप्रोकेट करेंगे क्या आपको? लेकिन देखिए ऐसा है, वहाँ से कुछ थोड़ी समस्या मुझे नज़र आती है, क्योंकि वो रेसिप्रोकेट आपको उस तरीके से नहीं करेंगे जिस तरीके से आपका उनके प्रति बिहेवियर रहेगा या एटीट्यूड रहेगा। आपका तो बहुत अच्छा और बहुत बेहतरीन एटीट्यूड रहने वाला है अपने मित्र के प्रति। लेकिन यहाँ पर एक और बहुत अच्छी बात ये जो मैं देख पा रहा हूँ, ग्रहों की स्थिति के आधार पर कह रहा हूँ ये बात, कि जो उधर से थोड़ा बहुत निगेटिव एटीट्यूड आपके मित्र का आपको लगेगा, या जो उनकी निगेटिव थिंकिंग या जो निगेटिव उनके थॉट्स होंगे, आप उनको भी दूर करने की बखूबी कोशिश करेंगे, उनको भी पूरी तरीके से उनका भी माइंड वॉश करने की कोशिश करेंगे और आप इसमें काफ़ी हद तक सक्सेस भी होंगे। उनकी जो नकारात्मकता है, उनकी नकारात्मक जो सोच है, वो बहुत कारण हो सकते हैं उसके। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ आपको लेकर के नकारात्मक सोच लेकर के बैठे हुए हैं, बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है मित्रों। जब मान लीजिए आप उस व्यक्ति को पसंद करते हैं, मेल है या फीमेल है, जो भी है, उसकी कुछ अपनी समस्याएं हो सकती हैं जिनको लेकर के उसकी कुछ नेगेटिव थिंकिंग चल रही हो, और वो चीज़ें आपके नोटिस में भी आए, आपको भी उन चीज़ों के विषय में मालूम हो, पता लगे, तो आप भी यही फील करेंगे कि नहीं ऐसा ठीक नहीं है, तो आप भी उस उनकी मानसिकता को बदलने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और कहीं तक और किसी हद तक आप कामयाब भी होंगे। मैं ये तो नहीं कहता कि हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएंगे आप उनकी मानसिकता को बदलने में, लेकिन आपको काफ़ी सक्सेस मिलेगी इस दिशा में। लेकिन आपसे इतना कहना चाहूँगा, आप सिंगल जातकों से, जो करेंगे बहुत अच्छा करेंगे, क्योंकि ग्रहों की स्थिति आपके बहुत फेवर में है, तो आप जो भी डिसीजन ले रहे हैं या लेंगे बहुत बेहतरीन डिसीजन होगा आपके द्वारा। लेकिन बस एक चीज़ का मैं आपको सुझाव दूंगा कि आप उनको प्रपोज ना करें इस महीने में, जून में। जी हाँ, क्योंकि अगर आप प्रपोज कर देते हैं ना, तो उस प्रपोजल का अभी कोई बेनिफिट आपको मिलना नहीं है, क्योंकि अभी तक तो वो व्यक्ति जो है पहले उसकी मानसिकता तो प्रॉपर हो, वो बंदा हैंडसम है या ब्यूटीफुल है और क्वालिफाइड भी है, हर चीज़ है उसके पास आपके जो आपको चाहिए उस अपने मित्र में, वो हर चीज़ उसके अंदर मौजूद है। लेकिन कई दफ़ा क्या होता है, व्यक्ति के साथ कुछ हालात ऐसे होते हैं कि उनके रहते हुए उसकी मानसिकता बदल जाती है थोड़ा, कुछ इस तरीके के हालात वो फेस कर रहे हों, सर्कमस्टांसेस कुछ उनके अगेंस्ट हों थोड़ी सी, तो उन चीज़ों को लेकर के वो हो सकता है परेशान हो। आप उनकी मदद कर सकते हैं और आप मदद करेंगे, मैंने जैसा कहा है बहुत अच्छे ढंग से मदद करेंगे उनकी, और करनी भी चाहिए।
तो आप प्रपोज ना करें, प्रपोज हम जब समय आएगा, अभी जून का महीना तो ऐसा नहीं है कि आप प्रपोज, क्योंकि ऐसा है देखिए, हम इसलिए मना कर रहे हैं कि अगर आप प्रपोज कर देंगे और प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं होगा, ये हमें पता है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति ऐसी नहीं है, तो फिर फ़ायदा क्या है अभी प्रपोज करने का, जल्दबाजी क्यों करें? और आप करेंगे भी नहीं जल्दबाजी। बहुत समझदारी और सूझबूझ से आप काम करने वाले व्यक्ति रहेंगे इस महीने। मकर लगन राशि के जो आप जातक हैं, मैं जितनी तारीफ करूं उतना कम है। तो <clears throat> ये हालात रहेंगे आप सिंगल जात जो जातक हैं उनके। अब मैं बात करना चाहूँगा जो पहले से रिलेशनशिप में चल रहे हैं या जिनका अफेयर चल रहा है, मकर लगन राशि के जो जातक हैं, मैं आपसे बहुत स्पष्ट शब्दों में और सीधे सीधे शब्दों में बहुत ईमानदारी के साथ ऑनेस्टी ऑनेस्टली ये कहना चाहता हूँ कि जो आपका मित्र है, बेशक आपका पहले से है, आपस में बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, इंटीमेसी बहुत अच्छी चल रही है, सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन ये महीना कुछ ऐसा इशारा कर रहा है ग्रहों की ओर से, ग्रहों की स्थिति ऐसी है, क्योंकि जो आपका जो मित्र है ना, उसके घर का जो लॉर्ड है वो नीच राशि में है, नीच अवस्था में है। तो जब नीच अवस्था में ग्रह चला जाता है तो उससे काम भी वो वैसे ही कराता है। तो यहाँ पर मैं क्या देख पा रहा हूँ या जो मैं समझ पा रहा हूँ कि आपका मित्र की ओर से कहीं ना कहीं आपको धोखा आपके साथ ना हो जाए, मुझे इस बात का थोड़ा सा भय है। तो आप थोड़ा सावधान और सतर्क भी जरूर रहें कि आपका मित्र कहीं आपको धोखा तो नहीं दे रहा है। और ये हालात सिर्फ इसी महीने रहेंगे, बाद में उनकी बुद्धि, जब ग्रहों की स्थिति बदलेगी तो बुद्धि भी बदलेगी, लेकिन क्योंकि अभी ग्रहों की स्थिति ऐसी है कि वो आपको चीट भी कर सकते हैं, चीटिंग कर सकते हैं आपके साथ, तो आपको थोड़ा संभल करके रहना है। जहाँ तक विवाह की बात है तो देखिए, विवाह का योग भी बना तो है, विवाह आपका हो सकता है, लेकिन विवाह में अड़चनें बहुत आएंगी, ऐसा योग है ये। और ये जो अड़चनें हैं कुछ इस प्रकार की हैं कि जो आपके घर के बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, उनको भी किसी ना किसी बात को लेकर के ऑब्जेक्शन जरूर रहेगा इस रिश्ते पर या इन संबंधों को लेकर के। तो अड़चनें कई प्रकार की हैं, योग तो बना हुआ है, शादी का अच्छा योग है, लेकिन बीच में अड़चनें भी काफ़ी नज़र आती हैं। अगर आपने उन अड़चनों से आप निकल गए, दूर बाहर हो गए, तो हो सकता है शादी भी हो जाए। अब बात करेंगे कि भाई आप मैरिड हैं, लेकिन आपकी मैरिड लाइफ कैसी जाने वाली है मकर लगन राशि के जातकों की june 2023 में। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके जो वैवाहिक सुख हैं मिले जुले रहेंगे। यूँ तो आप पूरी तरीके से रोमांटिक रहेंगे, आपका जीवन साथी भी आपके प्रति पूरा एक तरीके से रोमांटिक मूड में ही रहेगा, लेकिन बीच बीच में कभी कभी काफ़ी आक्रामक एटमॉस्फेयर भी हो जाएगा, आप काफ़ी आक्रामक भी हो जाएंगे, या आपका जीवन साथी भी आक्रामक हो सकता है आपके प्रति। कुछ ऐसी कुछ बातें हो जाएं कि जिनको लेकर के तनाव पैदा हो जाए, लेकिन ये तनाव ज़्यादा नहीं रहेगा, ज़्यादा देर नहीं चलने वाला, थोड़े बहुत समय के लिए ये रहेगा, उसके बाद चीज़ें नॉर्मल होंगी। तो ज़्यादातर यही है कि आप एक दूसरे के साथ अच्छा समय निकालेंगे, बीच बीच में थोड़ा तनाव की स्थिति बनेगी, उससे थोड़ा सावधान रहें, ऐसा ना होने दें तो ज़्यादा अच्छा है, ये आप पर ही डिपेंड करेगा। अब बात करेंगे कि आप मैरिड भी हैं लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी आपके कहीं चल रहे हैं, उसको लेकर के तो देखिए, मैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को लेकर के भी बड़ा मजबूत योग बना हुआ है। लेकिन मैं यहाँ पर बता दूं, अभी मैं अभी विवाह की बात कर रहा था, वैवाहिक जीवन की, तो उसमें मैं आपसे ये भी कह रहा था कि आपका जो जीवन साथी है आपके प्रति पूरा रोमांटिक मूड में रहेगा, अच्छा संबंध चलेंगे, बीच बीच में तनाव भी कहीं ना कहीं मुझे दिखाई पड़ता है होगा, अच्छा आक्रामक मूड भी देखने को मिल सकता है आपके जीवन साथी का आपको, तो उसके पीछे भी यही कारण होगा। जी हाँ, जो आपके संबंध जो हैं एक्स्ट्रा मैरिटल वाले जो हैं, जिनका आप आनंद लेने वाले हैं भरपूर june 2023 में, तो कहीं ना कहीं आपके इस रिलेशनशिप को लेकर के आपका जीवन साथी या तो उसके पास इन बातों की सारी सूचना हो, इन्फॉर्मेशन हो, और कहीं ना कहीं उनकी आक्रामकता आपको देखने को मिले या आपको फेस करनी पड़े, तो ज़रा इन चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अंत में बात करते हैं कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में अगर आप पहुंच गए तो आपके हालात कैसे रहने वाले हैं june 2023 में। साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब जो पास्ट में हो चुका है वो तो हो चुका है, आप भी उस पर ज़्यादा विचार करना पसंद नहीं करेंगे और आप भी यही चाहेंगे कि चीज़ें जो हैं अब वो नए सिरे से नए ढंग से हों तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन यहाँ पर मैं जो देख पा रहा हूँ ग्रहों के आधार पर, आपकी सोच तो बहुत अच्छी है, आप तो बहुत कुछ सही चाहते हैं, चीज़ें सही दिशा में हों और सही तरीके से भी चाहते हैं, आप कोई गलत स्टेप लेना नहीं चाहते, गलत दिशा में आपके प्रयास नहीं रहेंगे। लेकिन थोड़ा सा जो आपका मित्र है उसकी तरफ से थोड़ा सा अभी जिसको कहते हैं ना कि उसका कंसेंट मिलने में या उसकी नाराज़गी या उसका थोड़ा सा आक्रामक रुख, वो अभी आपको इस june 2023 में देखने को मिल सकता है। तो थोड़ा जो भी काम करें सावधानी पूर्वक करें और ऐसा स्टेप कोई ना, वैसे तो आप नहीं लेंगे 100% मैं कह सकता हूँ, फिर भी हमारा कहना है कि आप जो भी स्टेप लें कुछ इस तरह से लें कि कहीं और ज़्यादा आक्रामकता आपके उस साथी की आपको देखने को ना मिले।
तो ये स्थिति आप मकर लगन राशि के जातकों की रहने वाली है जून 2023 में। साथियों, अगर आपको ये राशिफल पसंद आया है तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ ले सकें। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी एस्ट्रोलॉजी पर हमारे बनेंगे वीडियोस, उन सभी की नोटिफिकेशंस और वे सारे वीडियोस आप तक पहुंच पाएँ समय रहते, तो उसके लिए आप बेल आइकन ज़रूर पुश करें। इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।